हेलो दोस्तों, Anshtechnicaljobcenter YouTube channel पर एक बार फिर से मैं आप लोगों का स्वागत करता हूं। तो दोस्तों, मैं हूं प्रभाकर निषाद यानी कि निषाद सर, और आज मैं आप लोगों को अपने YouTube channel Anshtechnicaljobcenter पर एक बहुत ही बड़ी कंपनी का न्यू लेटेस्ट कैंपस भर्ती नोटिफिकेशन अपडेट लेके आप लोगों के सामने हूं। तो दोस्तों, वीडियोज़ में बने रहिएगा। Tata motors jamshedpur के द्वारा इस कैंपस प्लेसमेंट का नोटिफिकेशन अपडेट आया हुआ है। अगर आप लोग Tata Motors लिमिटेड कंपनी में जॉब करना चाहते हैं तो आप लोग इस वीडियोज़ को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। पूरी जानकारी बिल्कुल सरल भाषा में एकदम सटीक तरीके से मैं आप लोगों को इस वीडियोज़ में समझाने वाला हूं। तो दोस्तों, चैनल पे नए हैं तो सबसे पहले आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ऑल कर लीजिए। तो चलिए दोस्तों, वीडियोज़ को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आप लोग ये समझिए दोस्तों कि ये जो कैंपस प्लेसमेंट लगाया जा रहा है वो किस कॉलेज में लगाया जा रहा है। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं Baliyapur institute of technology east campus attached Canara bank, Shaharpura Baliyapur road, Samalpur, Sindri, Dhanbad, Jharkhand. यानी कि ये कैंपस प्लेसमेंट धनबाद झारखंड में लगाया जा रहा है। जो भी कैंडिडेट्स Tata Motors Jamshedpur में जॉब करने के लिए इच्छुक हैं तो आप लोग Baliyapur institute of technology east campus Sindri Dhanbad Jharkhand में पहुंचकर अपना सिलेक्शन interview के माध्यम से ले सकते हैं। कॉन्टैक्ट नंबर जो है दोस्तों आप लोग देख सकते हैं seven nine zero three seven one six three double seven, निन्यानवे इकतीस यानी कि double nine three one five two one six four seven, ये है मोबाइल नंबर दो दोस्तों। कोई भी जानकारी ना समझ में आए, कोई भी चीज़ क्लियर ना हो तो आप लोग डायरेक्टली इस नंबर पे कॉल करके जो भी इंफॉर्मेशन इस कैंपस प्लेसमेंट के बारे में चाहते हैं वो आप लोग पूछ सकते हैं। ठीक है, Tata Motors Jamshedpur के द्वारा इस कैंपस प्लेसमेंट का आयोजन किया जा रहा है दोस्तों। अब हम बात करते हैं क्वालिफिकेशन की, यानी कि कौन-कौन से क्वालिफिकेशन वाले कैंडिडेट्स को ये कंपनी सेलेक्ट करने वाली है। तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं आईटीआई के ट्रेड कौन-कौन से हैं। देखिए, ITI pass in fitter, electrician, welder, mechanic diesel, MMB, machinist, turner trade. यानी कि आईटीआई के जो कैंडिडेट्स इन ट्रेडों में से किसी भी ट्रेड से आईटीआई पास आउट हैं तो आप लोग tata motors jamshedpur में जॉब करने के लिए बिल्कुल एलिजिबल हैं। Golden opportunity for ITI pass candidates, यानी कि बहुत ही बड़ा मौका है दोस्तों आईटीआई पास कैंडिडेट्स के लिए tata motors कंपनी में जॉब करने के लिए। एज लिमिट की बात करें तो 18 से 25 साल के कैंडिडेट्स को ये कंपनी सेलेक्ट करेगी। किस डेट पे आपको जाना है दोस्तों कैंपस प्लेसमेंट के लिए, तो आप लोग डेट यहाँ पे देख सकते हैं 28/9/2024, टाइम है सुबह 10 बजे, यानी कि 28 सितंबर 2024 को सुबह 10 बजे से आप लोग इस कैंपस प्लेसमेंट में पहुंचकर अपना सिलेक्शन ले सकते हैं। एक बार फिर से हम आप लोगों को साक्षात्कार स्थल यानी कि interview वेन्यू बताते हैं। Baliyapur institute of technology, east campus, Samalpur, Sindri, Dhanbad, Jharkhand में आपको जाना होगा 28 सितंबर 2024 को, ठीक है। तो चलिए दोस्तों इसके आगे हम बढ़ते हैं, आपको बताते हैं क्या डिटेल्स इन्होंने इस नोटिफिकेशन में और क्या बताया हुआ है। Benefits offered monthly stipend as per government norms under apprenticeship ACT, यानी कि आपको जो सैलरी मिलेगी दोस्तों वो मिलेगी जो गवर्नमेंट रूल का अप्रेंटिसशिप का जो सैलरी है वही समथिंग 8000 से 8400 रुपये तक आपको 8 घंटे की सैलरी आपको अप्रेंटिसशिप के लिए मिलने वाली है। तो दोस्तों ये जो कैंपस प्लेसमेंट लगाया जा रहा है वो लगाया जा रहा है ओनली अप्रेंटिसशिप के लिए। आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं इन्होंने साफ-साफ ये चीज़ बताया हुआ है कि अगर आपने आईटीआई कंप्लीट कर लिया है, अप्रेंटिसशिप नहीं किया है, तो आप लोग इस कंपनी से अप्रेंटिसशिप कर सकते हैं। क्या क्या डॉक्यूमेंट लेके जाना है दोस्तों आप लोग समझिए। Resume, photocopy of Aadhaar card, 10th ITI marksheet, government ID proof, passport size photos, ये सभी डॉक्यूमेंट लेके आपको इस कैंपस प्लेसमेंट के लिए जाना होगा। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, नोट में इन्होंने बताया हुआ है कि इस प्लेसमेंट ड्राइव में अन्य राज्यों संस्थानों के छात्र भी भाग ले सकते हैं, यानी कि आप लोग किसी भी स्टेट से, किसी भी राज्य से हैं, अगर आप लोग tata motors jamshedpur plant में आईटीआई अप्रेंटिसशिप करना चाहते हैं तो आप लोग इस कैंपस प्लेसमेंट में पहुंचकर अपना सिलेक्शन ले सकते हैं। तो दोस्तों ये थी पूरी जानकारी जो campus placement Tata Motors limited jamshedpur plant के द्वारा किया जा रहा है 28 सितंबर 2024 को, उसकी पूरी जानकारी मैंने आप लोगों को इस वीडियोज में बता दिया है। तो दोस्तों ये जानकारी आप लोगों को कैसी लगी, ये वीडियोज कैसी लगी, आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियोज अच्छी लगी हो, समझ में आई हो तो वीडियोज को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करिए और लाइक और कमेंट ज़रूर किए करें।
मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियोज़ में next campus placement notification update या फिर गवर्नमेंट जॉब्स अपडेट लेके। तब तक के लिए दोस्तों थैंक यू, धन्यवाद, जय हिंद दोस्तों।